तो प्रागत यहां से काल खतम हुआ देखिए फिर इसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे संधो काल संधो काल देखिए सबसे पहले यह होता है कि स्लेबस पढ़ने से पहले माइड मेकप करना पढ़ता है कहां तक पढ़ना है यह बहुत जरूरी है पढ़ने से पहले यह बहुत ही जरूरी होता है तो इसके बाद प्रागतिहासिक के बाद आपका संधो काल आएगा जैसे सिंदु घाटी सब बता सिंदु घाटी सब बता थोड़ा सा यहां पर मिस कर गये थे प्रागतिहासिक काल में देखे, प्राग्यतिहासिक चित्रकला का निर्माड करने में कुछ उद्देश रहा होगा मनिश्यों का, ये भी पढ़ना पड़ेगा, प्राग्यतिहासिक कालीन चित्रकला का उद्देश है, उद्देश की साथ उसकी बिसेश्ता भी रही होगी, प्राग्यतिहासिक चित्रक अलाकि विशेषता रही होगी, यह भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, यहां से अब प्रस्न आने लगे हैं, क्योंकि अभी जो लेटेस्ट पेपर 2016 TGT का हुआ था, हीरण बाग में कन्फ्यूज किया था, विशे में, ठीक है यह अब ध्यान देना पड़ेगा, पहले जैसे अब नहीं आते हैं, ठीक है ना, क्योंकि अब जो है, प्रस्न तो आसान रहेंगे, लेकिन जो है, आप्सन जो होगा ना, वो क्रिटकल होगा, इसलिए अब ध्यान से पड़िए, अब देखिए, संदव कला या सिंदुभाटे की सब बता, तो बेवारिक पूरा क्या पढ़ ठीक है ना, कितने देश में फैला है, कौन-कौन से अस्तर महानगर है, ठीक है ना, खुदाई, खुदाई की पद्धति, ठीक है ना, इसकी लंबाई, लश्चोडाई, ठीक है ना, देश होंगे, तो जैसे भारत हुआ, पाक हुआ, अफगानिस्तान, तिन देशों में फैला है, सबसे ज़्यादा जो अस्तर है, वो क्या है, पाकिस्तान में इस्तित है, डगभग 80% अस्तर, और जो भारत में जो सबसे ज़्यादा अस्तर, मिले हैं वो, स्रुषतिन नदी के किनारे इस्त बिख़व काल्या, सिंदुघाटी सभबता, कासियोगीन सभबता, नदीघाटी की सभबता, मृढपात्रों की सभबता, इसका नाम भी कहीं नाम है, ठीक है न, हडपा सभबता, उसका भी रीजन है कहने का, ये सारी चीजे पढ़ेंगे, नाम करण हो गया, खुझकरता हो जा प्रियोग किया गया है मूर्तिकला यही से हम लोगों को 창 काका प्रियोग की आ थाओर तीना मिला के कासा का बनाया गया है तो क्या है मोर्तिकला पढ़नी है यही से हम लोगों को ठीक है कहा संगरहित है किसकी मूर्ति है ठीक है यहां से प्रस्ण किस तरह से आते हैं, अभी आप TGT का पेपर सॉल्व करेंगे, जो बिगत वर्सों में आये हैं, उसमें से ज्यादा तर जो TGT के प्रस्ण आये हैं, वो मातर तीन अस्थर से, ठीक है ना, जैसे हडपा हो लिया, अडपा, मोहन जोदुडो, अडपा, मोहन जोदुडो, लो थल, राखी गड़ी, धौला बीरा, काली बंगा, इसके बाद आपका ये पड़ेगा, जो है, दायमा बाद, ठीक है ना, बहुत सारे अस्थर रहे, ठीक है, तो ये भी पड़ना पड़ेगा, इसकी खुदाई किसने की, खुदाई किसने की किस सन में हुई किस नदी की किनारे इस्तित है ठीक है ये क्या-क्या मिला कलाकृतिया क्या मिली कलाकृतिया क्या मिली ये सारी चीजे यही से चाहे आप लोथल पढ़िए राकी गड़ी पढ़िए धौला बीरा पढ़िए काली बंगा पढ़िये ठीक है ना दायमाबाद पढ़िये अन्न भी हस्तल है बस यही पढ़ना है अब ज्यादा तरह अब देखिए TGT में कहां से प्रस्णाते हैं सबसे ज्यादा आपके हडपा मोहन जोदुड़ो और लोथर TGT में इतने से ही प्रस्णाते हैं बात अलग है कि आपसन में अन्न चीजे भी रहती है वो बात अलग है लेकिन याद रखिएगा अगर यहाँ से भटकेगा TGT में अगर गया तो जाने के बाद क्या करेगा वो ओबराल पूरे सिंदु घाटी सब्धता की भी सेष्टा में आ जाता है अब यहीं देखिए जब KBS में आता है KBS का पेपर कभी साल्ब करिए या DSSB में जब आप साल्ब करेंगे तो अब यह क्या देदेगा यह कलाकृतियां देदेगा कलाकृतियां ठीक है ना अब इसके पहले जो NBS का पेपर हुआ था जेड़हार पूझा था कहां से मिला है ठीक है ना तो इस तरह से अब कलाकृति देदेगा यहां पे और यहां पे मिला यह यह होता है ठीक है पढ़ना यहीं सारी चीजे हैं तो हर तरह से TGT में किस तरह से आता है उतना इदम कमांड करके रखे अगर TGT का पेपर दे रहा है अगर हाँ वह EGC का दे रहा है उसका पेपर का अध्यान करिए पिछले पैटन में किस तरह से प्रसनाय थे KBS का देखिए अगर KBS दे रहा हैं तो SSB देखिए वह किस तरह से प्रसनाय है उसके recording आप पढ़िए ठीक है ना पुराने पेपर पढ़ने से बहुत सारे लाव होते हैं और ये जरूर आप पढ़िए और अध्यन करिए और गहान अध्यन करिए ठीक है ना ये हो गया सिंदु घाटे की सबता की कला अब फिर हम लोग क्या आएंगे बैदिक बैदिक काल ठीक है अब बैदिक काल को देखिए दो भागों बाटा गया है पूरू बैदिक काल और उत्तर बैदिक काल ठीक है ना अब यहाँ पे जैसे बेदों की रचना हुई है और यहाँ पे आएंगे तो अन्य चीजों की रचना हुई है जैसे अथरो बेद के बाद उपनिशद, मनुस्मृतिया इस्मृति फिलहाल बाद में रची गई है तो ये भी जानना जरूरी है क्योंकि ये योजीसी में हो सकता है मिलाने के लिए दे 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 और वो भी जब तक आप क्रमिक ढंग से नहीं पढ़ेंगे तब तक आप मिलाने में दिक्कत होगी यहां पढ़ेंगे हम लोग ठीक है ये हो गया आपका बैदिक काल हो जाएगा अभी बस टच करार है स्लेबस से आप सबको ठीक है ना करते जाएगे फिर बहुत ही आसानी से आपको स्लेबस सबज़ में आएगा पढ़ने में मजा भी आएगा ठीक है ना फिर यहाँ पर आएंगे हम लोग तो क्या होगा 16 महा जनपन 16 महा जनपन ठीक है ना जैसे अंग, मगद, वज्जी ठीक है ना, वैसाली, गांधार यह सारी चीजे 16 महा जनपन में आएंगी तो यही से देखिए जो सबसे ज़्यादा सक्तिसाली होगा ठीक है ना, जो सबसे ज़्यादा सक्तिसाली होगा, वो क्या होगा राजवन्स की निव पढ़ेगी जैसे देखे हर्यक वन्स सिसुनाग वन्स नंद वन्स ठीक है ना, यह पढ़ना पढ़ेगा क्योंकि मिलाने के लिए जब आएगा ना इसी तरह से फसाएगा और ये पहले से ही clear रखिए ठीक है ना जब ये once start होंगे इसके पहले ही हम लोग के क्या पढ़ना पड़ेगा धार्मिक अंदोलन धार्मिक अंदोलन में जो दो धर्मों के बारे में हमको और क्या कहते है कि सबसे ज़्यादा भी पढ़ना पड़ेगा यहां से पहला जो होगा वो बहुत धर्म होगा और दूसरा होगा जैन धर्म ये होगा आपका बहुत धर्म और जैन धर्म बहुत धर्म पढ़ने के बाद अजंता तक आप जाएंगे यहां तक कि कहां तक हमको चलना पड़ेगा पाल पाल कला तक क्या है चित्रण भी से बहुत धर्म ही रहा है चले बहुत धर्म और महात्मा बुद्ध पढ़ना बहुत ही जरूरी है तो भी पूरा डिटेल में और यहां तक कि जैन धर्म कि कोई जैन धर्म भी पढ़ना वहुत जरूरी है जैन धर्म अबरंसली तक चित्रण हुआ है तो इसलिए क्या है जैन धर्म के जित्रे तिठंकर है उनका जन्म अस्थान भी पढ़ना है उनका प्रतीक चिन भी पढ़ना है रंग भी पढ़ना है मिलाने के लिए आता है ठीक है ना और यहां के बाद हिंदू धर्म भी पढ़ना पड़ेगा हिंदू धर्म ठीक है ना हिंदू धर्म दो संपर्दाय बैसड़ो धर्म सैव देखे हम धर्म इसलिए कह रहे हैं कि जब हिंदु धर्म से बैसड़ो संपरदाय या सैव संपरदाय बना तो क्या हुआ वो संपरदाय था ठीक है ना लेकिन जब उसका ब्यापक तोर पे प्रचार हुआ तो बहुत सारे लोग सैव धर्म के मानने वाले हो गए तो वो संपरदाय धर्म में कनवर्ट हो गया जैसे बहुत धर्म बहुत धर्म में आप पढ़ेंगे ही नियान और महाया ठीक है ना पहले ये संपरदाय था विकास नहीं कर पाया नहीं तिये ही नियान धर्म में convert हो जाता है ठीक है ना ये पढ़ना है अब देखे धर्म में धर्म पे आ गए है तो ये भी देख लिजिए देखिए बाउत धर्म से संबंधित गुफा जैन धर्म में संबंधित गुफा हिंदू धर्म से संबंधित गुफा ये सारी चीजे पढ़ना एदम clear cut पढ़िएगा, क्योंकि आता है, PGT, PGT, NET, UGC, KBS में सम में आता है, इसके साथ ही साथ, समझिएगा कि साहित जो लिखे गए हैं, बहुत धर्म के साहित, जैन धर्म के साहित, हिंदु धर्म के साहित, ये भी बहुत बार पुष्टा है, क्योंकि इन ही साहि इन काल में जो भीत चितर कारी मिली है, जो भीत पे चितर बनाए गए हैं, इसी धर्म पे अधारित हैं, फिर अगर मध काल में जाएंगे हम लोग, पाल जैन अब्बरंस यहां तक की राजस्थानी पहारी में जाएंगे, तो इसी धर्म की पुष्टकों का चितर हुआ है, तो इसलिए ये पढ़ना आपको बहुत जरूरी है और यहां से प्रस्ण भी आते हैं।